सो हेलो गाइस अपनी library से है ना किसी का selection हुआ है। सो, उसी की बस खुशी के छोटा से बस छोटे से चंद आपके लेंगे छोटे से टाइम लेंगे आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। और उसके अलावा यार काफ़ी टाइम से Motivational lecture वगैरह नहीं हुआ तो जितना हमारे से हो सकता है उतना हम करेंगे। ज़्यादा नहीं दस पाँच सात मिनट लेंगे उसमें। सो, पहले तो अपने यहाँ कोमल एक बार खड़े हो जाइए आप। सो, एक बार तो ज़ोरदार तालियाँ हो जाए इनके लिए। इनका Patwari में selection हुआ है और हम आपके उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएँ देते हैं आपको। और और जो आपको मतलब आपने यहाँ पे कुछ टाइम library के अंदर रहा है तो आपको जो पॉइंट्स वगैरह हों library के बारे में आप ज़रूर बताना। और यही है इसी और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। सभी एक बार ज़ोरदार तालियाँ बजा दे दोबारा। ठीक है जी। तो और उसके अलावा यार ये है कि देखो अभी इन्होंने इनका एक जॉब में हो गया है उसके बाद भी रुके नहीं है तो एक ये चीज़ आप सीख सकते हो इनसे। और आपने देखा भी हो कितने आके यहाँ पे आके कितना मैंने भी देखा है मैं बीच बीच में आता रहता हूँ तो मैंने देखा है कि बहुत बार कि इतना आके पढ़ाई में लीन रहते हैं बस वो ही है। मतलब जो अगर आप पढ़ाई में लीन रहते हो ना तो चाहे कितना ही बड़ा टारगेट हो ऐसी बात नहीं नहीं हो पाता। और दूसरा शिक्षा इनसे ये मिलती है कि एक में हो गया उसके बावजूद भी बोल रहे हैं कि मैं और आगे तैयारी करूँगी। तो आपके लिए भी ये एक सीखने लायक चीज़ है कि जो आप लोग तैयारी कर रहे हो कि एक में हो जाए तो रुकिए मत कहीं पे और आगे दूसरी जॉब की तैयारी के लिए लग जाइए। ठीक है? सो बहुत बहुत शुभकामनाएँ। एक आप बैठ जाइए। <laughs> ठीक है? सो इसके अलावा यार ये है कि Motivational की मुझे सका मांग आ रही थी काफ़ी। सो गर्मी बहुत पड़ा है यार लोग आने तैयार को नहीं हो रहे। बहुत गर्मी पड़ा नहीं यार आए कौन जा। सो इसीलिए ना हम अपनी साइड से जितना हो सकता है ना उतना करेंगे। सो यार यही है देखिए आप आप में से बहुत सारे लोग तरह तरह की एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हो तरह तरह की एग्ज़ाम्स की। सो, एक तो ये है कि आप अपने लक्ष्य को लेके कितना ज़्यादा फोकस्ड हैं। आपको मतलब आप पहली बात तो ये आपको क्लियर है कि आप करना क्या चाहते हो कौन सी जॉब की तैयारी करना चाहते हो और क्या आपको उस अपने आपका लक्ष्य क्या है बेसिकली टारगेट क्या है। सो, अगर आपको टारगेट पता ना तो आप वो काम आसानी से कर लोगे। वो काम आसानी से कर लो। आपने कुत्ते का और शेर का एग्जाम्पल सुना होगा कि कुत्ते को लाठी मारो वो कहाँ पता नहीं कभी आगे से पकड़ेगा कभी पीछे से पकड़ेगा कभी छाती पे पैर मारेगा शेर के मारो लाठी सीधा गर्दन में पकड़ेगा क्योंकि उसे पता है कि ये एक ऐसी चीज़ है कि यहाँ पे किया ख़त्म है इंसान। सो, अपना टारगेट है ना जब पिन पॉइंट करके चलिए कि मेरा ये टारगेट है।
टारगेट पता है, शेर, अब कुत्ता और शेर दोनों ही गला पकड़ सकते हैं। अगर कुत्ता भी गला पकड़ लिया तो इंसान ख़त्म है, लेकिन उसे पता ही नहीं है चीज़, उसे पता ही नहीं है क्या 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 टारगेट होगा जिससे मेरा ये काम होगा। सो वो इधर उधर लगा रहता है, शेर सीधा टारगेट पे हमला करता है तो वो अपना लक्ष्य पा लेता है। और अगर आपको टारगेट पता है ना तो आप चाहे एक मैंने देखा है कि जैसे कुछ लोग होते हैं वो टैलेंटेड होते हैं, बट वो थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं लाइफ में, कंफ्यूज रहते हैं कि क्या करना हमें पता नहीं है। और एक ऐसे बंदे हैं जो एवरेज बंदे हैं, लेकिन उनको टारगेट पता है अपना। सो वो क्या करते हैं, अब वो आपने एग्जांपल इसी पे एक शेर और हिरन का एग्जांपल, शेर जो दौड़ता है पचास किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, जबकि हिरन दौड़ता है अस्सी की स्पीड से, उसके बावजूद भी शिकार हिरन का ही होता है। क्यों होता है? शेर को पता है किस टाइम पे क्या टैक्टिक्स क्या लगाना है, जबकि हिरन की एफ़ क्लियर है नहीं, वरना अस्सी की स्पीड वाला पचास वाला पकड़ लेगा तो। तो इसीलिए है कि टारगेट अपना बना के चलिए, वो तो आपका अल्टीमेट टारगेट तो एक होना ही होना चाहिए। और एक लाइफ में आ, मैंने देखा है कि आ, जब आप कुछ करने का ट्राई करते हो ना तो आपके लाइफ में बहुत सारे हिंड्रेंसेस आते हैं, बाधाएँ बहुत सारी आती हैं। तो बाधाओं को है ना इंजॉय कीजिए। अगर आप ये सोचने लग जाएँगे यार ये ज़िंदगी में ये चल रहा है, वो चल रहा है, अब ये हो गया यार, वो हो गया, तो उन चीज़ों को आप बस हुआ ठीक है हो गया, अब आगे की सोचिए आगे क्या करना आपको। अगर वो चीज़ें सोचोगे तो आपका लक्ष्य से कोई आपको रोक नहीं पाएगा। मैंने देखा है ये केस। और एक जैसे लक्ष्य के लिए आप चल रहे हो तो वो होता है कि इधर उधर से अड़चने आती हैं, उनसे भी सीखिए आप। अगर कोई अड़चने आपकी लाइफ में आ रही हैं तो उनसे सीखिए आप कि यार इस चीज़ को मैं कैसे यूटिलाइज़ करूँ, कैसे मेरे लाइफ में अगर ये ये चीज़ आई है मेरे लाइफ में तो क्या चीज़ ऐसी करूँ कि मेरे ऐसे दोबारा ना आए। आप अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट कीजिए। अब जैसे लाइफ में आप लोग एग्ज़ाम दे के आते हो, मोस्टली लोग दे के आते हो, क्या आपने ये काम किया कि जैसे एग्ज़ाम दे के आए उसके बाद आपने अपने आप को अंदर से खंगाला कि मैंने क्या गलत किया जिसकी वजह से ये मेरे इतने मार्क्स कम आए, या फिर मैंने क्या चीज़ सही करी जिसकी वजह से मेरे इतने मार्क्स आए, किसी बंदे के अगर ज़्यादा आ रहे हैं तो। तो हर हर एक्टिविटी के बाद अपने आप को देखिए अंदर से। अगर आपने अपने आप को पहचान लिया ना तो लाइफ में कोई नहीं रोक पाएगा आपको, मेरा वादा आपसे है। तो सबसे पहले तो यही करना है आपको, अपने आप को पहचानिए, अंदर आपको पता लगेगा कि यार आ, आ, ये चीज़ लाइफ में ऐसे नहीं ऐसी होती है, ये चीज़ ऐसी नहीं ऐसी होती है। इसीलिए तो बोलते हैं कि एक टैलेंटेड बंदा है और एक एक्सपीरियंस वाला बंदा है, तो एक्सपीरियंस वाले बंदे की कदर हमेशा होती है, क्योंकि उसने लाइफ में वो चीज़ें देख चुका है जो वो टैलेंटेड बंदा देखेगा अभी आगे चलने वाला। तो इसीलिए वही है, आ, अपने जीवन में हर किसी चीज़ से सीखिए, जो भी नेगेटिव पॉइंट्स आते हैं उनसे भी सीखिए। और एक ये होता है कि यार जैसे मैंने देखा है कि आ, कुछ बाधा आई और उस बाधा के विचार में हम खो गए और उसके बाद हमारा जो एक्चुअल लक्ष्य है वो कहीं ना कहीं गुम हो जाता है।
वो लक्ष्य हमारा फिर हम इधर उधर हो जाते हैं लक्ष्य से। तो आपको उस केस में ये है कि बस अपने पॉइंट, उस पॉइंट पे तो आपको फोकस रखना ही रखना है, बाधाएँ कितनी आए चाहे, बस बाधाओं से सीखते चलिए और उस पॉइंट तक पहुँचने के लिए जो आपके वो बाधाएँ काम आ सकती हैं उस एक्सपीरियंस को उसमें लगाइए। आप में से कितने लोग कौन कौन सी जॉब की तैयारी कर रहे हैं बताएँगे प्लीज़? कौन कौन से सरकारी जॉब की तैयारी कर रहे हो या कुछ और कर रहे हो, किसी और चीज़ की तैयारी कर रहे हो? आप किसकी कर रहे हो तैयारी? नेवी एयरफोर्स की। आप? अच्छा, आपको सिलेबस वगैरह आइडिया है कितना क्या सिलेबस है उसका, नेवी एयरफोर्स का क्या सिलेबस है, पिछले साल के पेपर वगैरह देखना आप, तो उससे काफ़ी आइडिया लगेगा कि, कि ये जो चीज़ें घूमती हैं किस के आसपास घूमती हैं। मैंने देखा है, मेरे साथ का लड़का है, पिछले पिछले से पिछले साल यूपीएससी निकाला था उसने केवल एक साल में। मैंने पूछा यार कैसे निकाला? बोले निकालने का सीधा सा फंडा यही है, एक तो आता क्या है एग्जाम्स में, पिछले पाँच छः साल का पैटर्न देखिए आप क्या आता है, वो पैटर्न पता लग जाएगा ना, उसी बेसिस पे आज जो जो मार्केट में चल रहा है ना, जो मार्केट में चल रहा है उस पैटर्न से और उस मार्केट को और जो सिलेबस है उन चीज़ों का कॉम्बिनेशन बनाइए आप। जो इतनी इतनी मोटी मोटी बुकें पढ़ते हो ना आप, इतनी सी सिमट के रह जाएँगे वो, पन्नों में आ जाएँगे वो, जो आप उन पेजेस को काउंट भी कर सकते हो। और ये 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 स्किल है ना बेसिकली, अगर आप अपने आप को देखोगे ना कि ये पेपर ऐसे हुआ था, उस पेपर के अराउंड वो वो आपने कहानी सुनी होगी कि पेड़ को काटने के लिए ना काड़ी कुल्हाड़ी को पैनी करना ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि लगे रहे वो उसी पुरानी हथौड़ी के कुल्हाड़ी के साथ ही। तो पैनी करने वाला काम यही है कि आप उस एग्ज़ाम के बारे में समझो, उस एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहता है उसके बारे में समझो, क्या चीज़ ऐसी थी जो उस एग्ज़ाम में आ, कौन से पैटर्न के बेसिस पे आया। जैसे आज आज के दिन मैं देख रहा हूँ जितने भी पेपर वगैरह आ रहे हैं ना, वो ऐसे आ रहे हैं कि जो करंट पैटर्न है ना, जैसे आज मार्केट में रूस और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, तो ऐसे को जो जो मार्केट में लेटेस्ट चीज़ है ना उनके बेसिस पे ज़्यादा ज़्यादा कंटेंट आ रहा है एग्जाम में। तो वो वो चीज़ें पढ़िए आप, वो चीज़ें उस पेपर को पूरी तरीके से एनालाइज कीजिए कि यार इस बेसिस पे आ रहा है, मार्केट में जो करंट चल रहा है उस बेसिस पे ज़्यादा आ रहा है कंटेंट। तो यही था बस। और यही है कि यार लाइफ में देखिए, मैंने देखा है कि बहुत सारे लोगों को प्लस और माइनसेस चलते रहते हैं, लेकिन जो बंदा रुक गया ना लाइफ में वो वहीं रह जाएगा, और जो बंदा निकल गया उस चीज़ से आगे एक बार, उसके लिए लाइफ उसकी अलग ही होगी। शेर वाला और ये गधे वाला एग्जाम्पल भी आपने देखा होगा, गधा इतनी मेहनत करता है लेकिन शेर लिमिटेड ही मेहनत करता है। बाज वाला एग्जाम्पल भी देखा होगा, बाज का सुना ना आपने स्टोरी? कितने लोगों को पता है बाज की स्टोरी?
पिछली बार भी बताई थी मैंने, कुछ तो याद होगा। <laughs> बाज का ये रहता है कि बाज की उम्र सत्तर साल होती है। तीस साल की उम्र जब हो जाती है ना तो बाज का चोंच है वो बैंड हो जाती है और जो पंख हैं वो टूट जाते हैं, शरीर हैवी हो जाता है। उसके बाद उसके पास दो ही ऑप्शन है, या तो वो वहाँ पे मर जाए कहीं ना कहीं जाके, पहाड़ों वहाड़ों में जाए, किसी कुत्ते के सामने आ जाए वो खा जाए उसे। दूसरा ऑप्शन ये है कि अपने आप को री इन्वेंट करे और बाकी की ज़िंदगी ऐसे जिए। बाज दूसरा ऑप्शन चूज़ करता है, वो फिर उसके बाद नब्बे दिन की प्रोसेस पे जाता है, अपना पहाड़ों में रहता है, अपने पंख अपने चोंच से पंख कतरता है, अपने आप को जो चोंच है उसको पत्थर पे मार मार के चोंच तोड़ता है। नब्बे दिन की प्रोसेस के बाद आ, उस बाज के चोंच जो होती है वो नई चोंच एकदम से निकल आती है, टूटी हुई चोंच से नई निकल आती है, पंख बिल्कुल नए, और उसके बाद आगे की चालीस साल बिल्कुल ऐसे जीता है। तो अभी आपका वही टाइम चल रहा है, आपका अभी वही टाइम चल रहा है, दो तीन साल मेहनत कीजिए, उसके लिए नब्बे दिन का टाइम होता है। आपके लिए यह है कि एग्जाम में हो सकता है किसी में एक साल लग जाए, किसी में डेढ़ साल लग जाए। एक डेढ़ साल केवल मेहनत कर लीजिए मन लगा के, बाकी के आपके जितने पचास और साठ साल हैं बाज की तरह जियोगे। और इसके अलावा यार यही है, मेहनत कीजिए, हमें भी खुशी होगी। हमारा ये बात हम बार बार रिपीट करते हैं कि हम यहाँ library में इसीलिए हमारा जो ओपन करने का जो ऑब्जेक्टिव था यही था कि हम किसी और, और जो हमारे भाई बंधु लोग हैं, बहनें हैं, उनकी हेल्प हो पाए। सो हम कोई मदद कर पाए आप लोगों की तो हमें ज़रूर बताना, किसी भी चीज़ को लेके ज़रूर मदद करेंगे आपकी, ठीक है। तो एक हमने आ, आ, कोमल दीदी के लिए एक छोटा सा गिफ्ट भी रखा हमने, मतलब selection वाला library से तो गिफ्ट लिखा है। विकास देंगे, विकास कोमल एक मिनट आ जाइए।
मेरे से मेरे से बड्डो तू दे दिए।
हैं? अरे नहीं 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 कोई ना,
अरे तो बड्डो है तो तू दे दिए।
तो तू है ना। क्यों?
रिश्ता हो गया। लड़ी जाना दिवा दिया नहीं लड़ी जाना दिवा दो।
हाँ आ जाइए मैडम जी, आप आ जाइए।
दे दे।
ठीक है, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, ज़िंदगी में और अच्छा करिए। और library मतलब आपके कोई और काम आ सकती है या फिर और भी कोई हम कुछ कर सकते हैं आपके लिए या किसी भी मेंबर के लिए, तो हमें ज़रूर बताना। और आप अपने एक्सपीरियंसेस वगैरह शेयर करना चाहो तो ये आपके लिए माइक है,
ठीक है।
ठीक है। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, ठीक है जी। और कुछ दिक्कतें वगैरह हो तो यार बता देना। आ, और कोमल दीदी ने पार्टी भी अरेंज करी है सभी के लिए, ठीक है।
और मेरे तरफ से पार्टी है।
थैंक यू यार, थैंक यू एवरीवन।